नमस्कार, JBT Adhyatma में आपका स्वागत है। मैं हूं अंकिता। आज पूरा देश महाशिवरात्रि का पर्व धूमधाम से मना रहा है। फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि मनाई जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान शिव और मां पार्वती का शुभ विवाह हुआ था। ईशान संहिता के अनुसार फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी को महानिशित काल में भगवान शिव करोड़ों सूर्यों के समान प्रभाव वाले लिंग के रूप में प्रकट हुए थे। इसीलिए इस दिन शिवलिंग की विशेष पूजा की जाती है। इसी कारण महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की विधिवत पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इस साल महाशिवरात्रि पर काफी खास संयोग बन रहा है। महाशिवरात्रि पर एक नहीं कई दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। शनिवार को महाशिवरात्रि होने से जहां शनि प्रदोष का संयोग बन रहा है, तो वहीं इस महाशिवरात्रि पर मध्य रात्रि में भगवान शिव के सिर पर विराजित चंद्रमा कुंभ राशि में आकर शनि और सूर्य के साथ मिलकर भोलेनाथ के माथे पर विराजित त्रिपुंड चंदन जैसा त्रिग्रही योग बनाएंगे। इसके अतिरिक्त अब की बार महाशिवरात्रि पर शनि स्वराशि में होकर शश योग, गुरु मीन राशि में होकर हंस योग, गुरु उच्च राशि में होकर मालव्य योग बनाएंगे, जिससे भक्तों पर भोलेनाथ की कृपा की खास वर्षा होगी। महाशिवरात्रि पर चार प्रहर की पूजा का विशेष महत्व होता है। आइए जानते हैं महाशिवरात्रि के चार प्रहर की पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और मंत्र। पंचांग के अनुसार महाशिवरात्रि का शुभ मुहूर्त फाल्गुन मास की चतुर्दशी तिथि 17 जनवरी को रात्रि आठ बजकर दो मिनट से शुरू हो गई है, जो 18 फरवरी को शाम चार बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होगी। सर्वार्थ सिद्धि योग महाशिवरात्रि पर शाम चार बजकर बारह मिनट से शाम छह बजकर तीन मिनट तक रहेगा। शास्त्रों में बताया गया है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की पूजा चार प्रहर में करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। रात्रि प्रथम प्रहर पूजा समय 18 फरवरी को शाम छह बजकर पैंतालीस मिनट से रात्रि नौ बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। द्वितीय प्रहर की पूजा 18 फरवरी रात्रि नौ बजकर पैंतीस मिनट से 19 फरवरी मध्य रात्रि बारह बजकर चौबीस मिनट तक की जा सकेगी और रात्रि तृतीय प्रहर पूजा समय 19 फरवरी मध्य रात्रि बारह बजकर चौबीस मिनट से सुबह तीन बजकर चौदह मिनट तक की जा सकेगी। तो वहीं रात्रि में चतुर्थ प्रहर की पूजा का समय 19 फरवरी को सुबह तीन बजकर चौदह मिनट से छह बजकर तीन मिनट तक रहेगा। महाशिवरात्रि व्रत का पारण मुहूर्त 19 फरवरी को सुबह छह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। महाशिवरात्रि की पूजन विधि भी जान लीजिए। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ वस्त्र धारण करें। अगर व्रत रख रहे हैं तो शिव जी का मनन करते रहें।
और व्रत का संकल्प लें। भगवान शिव की पूजा के लिए पूर्व दिशा की तरफ मुख करके बैठें। घर या मंदिर जाकर शिवलिंग में जलाभिषेक, दुधाभिषेक करें। शिवलिंग में बेलपत्र, धतूरा, फूल, बेर, जौ की बाली आदि चढ़ाएं। भगवान शिव के साथ ही साथ पूरे शिव परिवार का पूजन भी करें। महिलाएं माता पार्वती का श्रृंगार करें और उन्हें सुहाग की चीजें अर्पित करें। इसके बाद नंदी, कार्तिकेय और भगवान गणेश को फूल, गुड़, जनेऊ, चंदन, रोली, कपूर से इनकी पूजा करें। इसके पश्चात भोग लगाएं और जल चढ़ाएं। अंत में विधिवत आरती करने के साथ चालीसा, मंत्र, स्तोत्र और कथा का पाठ करें। साथ ही दिन भर व्रत रखें और सभी नियमों का पालन करें। महाशिवरात्रि पर चार प्रहर की पूजा में चार प्रहर का रुद्राभिषेक करना विशेष फलदायी होता है। पहले प्रहर में दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें। इसके बाद दूसरे प्रहर में दही से शिवलिंग का अभिषेक किया जाता है। तीसरे प्रहर में घी से और चौथे प्रहर में शहद से शिवलिंग का अभिषेक करें। नमस्कार।